hello guys, तो कैसे हैं आप लोग। तो गाइस आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप yono sbi application से अपने बैंक अकाउंट का ट्रांजैक्शन का स्टेटमेंट कैसे निकाल सकते हैं। तो गाइस अगर आप भी जानना चाहते हैं कि yono sbi application से अपनी ट्रांजैक्शन का स्टेटमेंट कैसे निकाला जाता है तो आप इस वीडियो को एंड तक देख सकते हैं। तो चलिए गाइस फिर देर ना करते वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए गाइस फिर मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे आपको yono sbi से अपने अकाउंट का ट्रांजैक्शन का स्टेटमेंट निकालना है। तो गाइस इसके लिए चलना पड़ेगा हमें मोबाइल के स्क्रीन पे। तो चलिए गाइस फिर हम मोबाइल के स्क्रीन पे चलते हैं, वहाँ पे मैं आपको पूरा प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा कि कैसे आप अपने ट्रांजैक्शन का स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। तो चलिए गाइस फिर हम मोबाइल के स्क्रीन पे चलते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हम मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुके हैं। तो गाइज़ आपको सिंपल ही क्या करना है, सबसे पहले yono sbi का एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा यहाँ पे लोडिंग लेगा। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे लॉगिन करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको सिंपल ही क्या करना है, यहाँ पे लॉगिन वाला ऑप्शन जो है उस पर आपको क्लिक कर लेना है। सबसे ऊपर आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको एम पिन या फिर यूज़र आईडी यहाँ पे मिलेगी डालने को। तो अगर आप चाहें तो एम पी I pin से ओपन कर सकते हैं या फिर यहाँ पे आपको बगल में यूज़र आईडी दिखेगा, आप इससे भी ओपन कर सकते हैं। आपका यूज़र नेम और पासवर्ड लगता है। फिलहाल हम यहाँ पे एम पिन से यहाँ पे ओपन करेंगे। तो यहाँ पे हम सबसे पहले अपना एम पिन फिल कर लेते हैं यहाँ पे। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने एम पिन फिल कर दिया है, ऑटोमेटिक डिटेक्ट होता है, ठीक है। उसके बाद हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो गाइज़ आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो अकाउंट वाला ऑप्शन कहाँ पे, सबसे ऊपर आपको दिख रहा होगा यहाँ पे लेफ्ट साइड में कॉर्नर पे, यहाँ पे ऐड आ गया, इसको हम कट करते हैं। यहाँ पे अकाउंट का एक ऑप्शन दिखेगा ऊपर की साइड में, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे गाइस तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपके सामने यहाँ पे जितने भी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री होगी यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरीके से शो होने लग जाएगी। और गाइस यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि अप टू यहाँ पे आपको डेढ़ सौ तक का जो ट्रांजैक्शन होता है आपके बैंक से यहाँ पे शो होता है। अगर आप इसका स्टेटमेंट download करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको सिंपल ही क्या करना होगा, यहाँ पे सबसे नीचे आपको स्लाइड करके लेके आना है यहाँ पे, और आपको यहाँ पे सबसे ऊपर दो ऑप्शन दिख जाएंगे मिलने को। आपको इस पर बगल वाले पे क्लिक कर देना है यहाँ पे लेफ्ट साइड में जो है, ठीक है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ओके का ऑप्शन आएगा, आपको इस पर क्लिक करना है, यानी कि download का परमिशन मांग रहा है, ठीक है। तो आपको इसको क्या करना है, download कर लेना है। तो हम क्या करेंगे, सिंपली ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपने गैलरी में आ जाना है, यानी कि अपने फाइल मैनेजर में आना है। फाइल मैनेजर पे आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट का एक फाइल दिखेगा, सबसे यहाँ पे राइट साइड में है कॉर्नर पे, तो आपको इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सबसे पहला जो आएगा यहाँ पे रिसेंट में वही दिखाता है, तो आपको उस पर क्लिक करके यहाँ पे आपको चेक कर लेना है कि आपने जो स्टेटमेंट download किया है वो आया है कि नहीं आया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारी जितनी भी स्टेटमेंट थी यहाँ पे आ चुकी है ट्रांजैक्शन की।
और ऐसे करके आप yono sbi application से अपनी जितनी भी ट्रांजैक्शन का स्टेटमेंट है वो download कर सकते हैं। और इसके लिए आपको कहीं भी बैंक वैंक जाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर बैठे जितनी भी हिस्ट्री है आप यहाँ से download कर सकते हैं।
तो गाइज़ उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए गाइस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द, तब तक के लिए जय हिंद।